जय माता दी, नमस्कार। kundli tv के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। महारानी की ये पवित्र पावन नवरात्रि चल रहे हैं। ये नौ दिन का जो दिवस है, ये जो नवरात्रे हैं, या ये तपस्या कितने पावरफुल दिन हैं कि इन दिनों पर जो माता रानी को मानने वाले आप सज्जन हैं, जो भक्त हैं, जो देवी की आराधना करते हैं, बिल्कुल समझते होंगे इन दिनों पर कुछ भी थोड़ा सा प्रयोग कर देने से, कुछ मंत्र जाप कर देने से, महारानी की आराधना कर देने से अनंत गुना फल की प्राप्ति होती है। देखिए, महारानी की आराधना करना, मैं तीसरे नवरात्रि की बात करूंगा। माता रानी की आराधना करना, देवी की आराधना करना तो हमेशा कल्याणकारी है, क्योंकि बिना शक्ति की आराधना के कुछ भी संभव नहीं होता और शक्ति की आराधना से ही जीवन में हर चीज़ हासिल की जा सकती है। और ये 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 प्रमाणिक है कि महादेव भगवान शिव और आदि शक्ति के अधीन ये ब्रह्मांड के ग्रह गोचर भी उनके अधीन ही आते हैं। तो महारानी का तीसरा नवरात्रा माँ दुर्गा के नौ रूपों में माता रानी तीसरे नवरात्रि में यानी माँ चंद्रघंटा की पूजा होती है। आप लोग माँ का मंत्र पढ़ते हैं और इसमें नवरात्र में एक बार तो जरूर सुने, नहीं तो आप वीडियो में से सुन सकते हैं। ओम प्रथमं शैलपुत्रीं च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयां चंद्रघंटेति कुष्मांडेति चतुर्थकं पंचमं स्कंदमातेति षष्ठं कात्यायनीति च सप्तमं कालरात्रीति महागौरी त्रिशाष्टमम। महारानी के घंटे के आकार का अर्धचंद्र निशान है महारानी के मस्तक पर, इसलिए माता का नाम चंद्रघंटा कहा जाता है। तो माँ चंद्रघंटा की आराधना करने से तृतीयम चंद्रघंटेति हमारे जीवन की दुविधाएं खत्म होती हैं, संकट खत्म होते हैं, यानी कि समाज में हमारी यश कीर्ति वैभव की प्राप्ति हुआ करती है। और हमारे घर में हमारी माँ या जितनी भी माताएं बहनें स्त्री जाति हैं, सब सुखमय हुआ करती है। maa chandraghanta की आराधना के लिए आप प्रातःकाल और सायंकाल केवल एक एक प्रयोग करना है दर्शकों। आप देखना नवरात्र समाप्त होती है, आपके मन को बहुत दृढ़ इच्छा शक्ति भी मजबूत होगी और फायदा भी होगा। पहले तो इस तीसरे नवरात्रि में आपने जाप क्या करना है, मैं वो बात करने लगा हूं। अगर तो आप सभी मनोकामनाओं के लिए पाठ करना चाहते हैं तो ओम शरणागत दीनार्त परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमोस्तुते, इस मंत्र का जाप करें।
और अगर आप और सरल मंत्र चाहते हैं तो ओम या देवी सर्वभूतेषु, ओम या देवी सर्वभूतेषु दया रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का जाप सुबह और शाम। और इसी के साथ करना क्या है, महारानी को देवी माता के मंदिर में जाके या घर पर भी आप घर से बनाए हुई किसी वस्तु का, मिष्ठान का, मीठा बनाए घर से पकाए और महारानी को भोग अर्पण कीजिए। साथ में माता रानी को पीले और लाल रंग के पुष्प अर्पण करें और साथ में मिष्ठान जो आपने घर से बनाया हो उसका भोग लगाएं और उसी प्रसाद को बाद में कन्याओं में बांट दें। आप ये वाला प्रयोग कीजिए, माँ चंद्रघंटा की निरंतर कृपा आप पर बननी शुरू हो जाएगी और महारानी आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। माँ चंद्रघंटा की आराधना करने से चंद्रमा और मंगल ये ग्रहों का महारानी के प्रभाव से प्रभाव ही दुष्प्रभाव समाप्त हो जाता है। मैंने तो प्रैक्टिकल इतना देखा है महारानी की सेवा से कि आप देवी की आराधना कीजिए, सभी ग्रहों के अनिष्ट प्रभाव से आपको महारानी बचाया करती है। तो चंद्रमा मंगल के अनिष्ट प्रभाव को माता रानी समाप्त कर देगी चंद्रघंटा की आराधना करने से। जय माता दी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।